हेलो फ्रेंड्स, kayana kitchen में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मैंगो आइसक्रीम। फ्रेंड्स, इसमें ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड, मैंगो आइसक्रीम बहुत ही Tasty बनकर तैयार होती है। तो ये मैंने आधा लीटर दूध ले लिया है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी शक्कर, जैसा आप मीठा खाना पसंद करते हैं वैसा ही करिएगा। और ये मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर, बहुत ही Tasty बनकर तैयार होगा घर पर। और ये मैं डाल रही हूँ कस्टर्ड पाउडर पाउडर आप चाहें तो इसकी जगह कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। और अब मैं सब मिक्स कर लूँगी। और अब मैं गैस की फ्लेम को कर दे रही हूँ ऑन। गैस की फ्लेम मीडियम लो ही रखना है। बहुत ही Tasty बनकर तैयार होता है। बच्चे अक्सर डिमांड करते हैं कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ आइसक्रीम, कभी कोई टेस्ट की खाने की मांग डिमांड करते हैं, कभी कोई टेस्ट की। तो आज मैंने सोचा मैंगो आने लगे हैं तो मैं आज ये मैंगो आइसक्रीम बनाकर घर पर आसानी से तैयार हो जाती है, इसको आपके साथ शेयर करूं फ्रेंड्स। तो ये मैं कंटिन्यू इसको चलाती रहूँगी। ये देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया। अभी मैं इसको और बनाऊंगी और गाढ़ा। तो गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम लो रखना है फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से गाढ़ा हो चुका है, रबड़ी बन गई है मेरी। और अब मैं इसको ठंडा कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ताज़े मैंगो ले लिए हैं और अब मैं इसको इसके छिलके उतार दूंगी। बहुत ही Tasty बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। ये मैंने मैंगो को देखिए छील लिया है और इसके इसको मैं अब ग्राइंड करने के लिए कट कर ले रही हूँ। ये देखिए मैंगो की प्यूरी तैयार हो चुकी है, बहुत ही स्मूथ पिस गई है। ये रबड़ी देखिए ठंडी हो चुकी है। अब मैं दोनों को एक साथ ग्राइंड करूंगी। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही स्मूथ और क्रीमी पेस्ट बनकर रेडी है। और फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए कि आप मेरा ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। और अब मैं इसको डिब्बे में कर ले रही हूँ ट्रांसफ़र। और फ्रेंड्स, आप मेरे मुझे अगर इंस्टाग्राम और एफ बी पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो फॉलो करना शुरू कर दीजिए। ये आइसक्रीम ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स, आपके घर में सबको बहुत पसंद आएगी।
और अब मैं इसको तीन घंटे के लिए रख दे रही हूँ फ्रीज़र में। फ्रेंड्स, ये मैंने फ्रिज से फ्रीजर से इसको निकाल लिया है और ये देखिए अच्छे से सेट हो गया है। अगर आपको लग रहा है कि अच्छे से सेट नहीं हुआ है तो आप एक से दो घंटा और भी रख के इसको सेट कर सकते हैं। और अब मैं इसको निकाल कर ग्राइंड करूंगी, जिससे ये और ही स्मूथ स्मूथ और क्रीमी हो जाए। मैं ज़्यादा नहीं चलाऊंगी, सिर्फ एक बार इसको चलाऊंगी। बहुत अच्छे से सेट हो गया। खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फ्रेंड्स, ये देखिए बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो गया है। इससे आइसक्रीम बहुत ही स्मूथ और क्रीमी बनती है। तो आप इस इसको ज़रूर करिएगा और Tasty तो बनेगी ही। मैं इसको थोड़ा टैप कर लेती हूँ। और अब मैंने आम के थोड़े छोटे छोटे पीसेस कर लिए थे, इससे मैं इसको डेकोरेट कर दे रही हूँ। इससे देखने में भी सुंदर लगेगा, खाने में तो लगना ही लगना है सुंदर। फ्रेंड्स, आप मेरा चैनल कहाँ से देख रहे हैं ये ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स। और ये मैं थोड़ा सा PASTA डाल के गार्निश कर दे रही हूँ। और अब मैं इसको छः से सात घंटे के लिए फ्रीजर में फिर से जमने के लिए रख दूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, सात से आठ घंटे बाद आइसक्रीम बनकर बिल्कुल रेडी है। बहुत ही Tasty आइसक्रीम बन के रेडी है फ्रेंड्स। ये देखिए, और देखते ही मुंह में पानी आ रहा है फ्रेंड्स। आपको कैसा लगा फ्रेंड्स, कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। फिर मैं मिलती हूँ अगली डिश के साथ। Thank you so much.
Icon so you can get latest.